Love Infinite channel में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। हाँ जी, तो आप अगर ये जानना चाह रहे हैं कि अगर आप chakra healing करते हैं खुद से घर पर, तो आप ये सोच रहे हैं कि अगर आप ऑफिस गोअर हैं, बाहर जाते हैं या सुबह से शाम का कोई ना कोई काम है, बिजनेस है, अब सारा का सारा टाइम हम सुबह नहीं दे सकते क्योंकि सुबह की भागम भाग तो नेचुरल है, जब बाहर जाते हैं तो भागम भाग मचती है, तो ऐसे में मेडिटेशन कैसे हो? तो क्या हम थोड़ा-थोड़ा टाइम करके कर सकते हैं? सवाल है। जैसे कि फर्स्ट थ्री चक्रास को मॉर्निंग में कर लें और बाद के जो थ्री चक्रास हैं उसको हम इवनिंग में कर लें, ऐसा कर सकते हैं। कोई भी हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, आंसर तो ये है। आप कैसे भी कर सकते हैं, डेली एक चक्रा पर भी कंसंट्रेट कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात, अधिकतर रूट चक्र या मूल आधारा चक्र से हम सभी जूझ रहे होते हैं। अगर वाकई आपको इस तरह की फिजिकल या सेक्सुअल नीड की बार-बार ज़रूरत महसूस होती है या आपका क्रेविंग होती रहती है फिजिकल चीज़ के लिए, तो इसका मतलब आपका रूट चक्र इम्बैलेंस है। इसीलिए आप सभी इंस्टेंट रिप्लाई देते हैं, एकदम से रिस्पॉन्स करते हैं, गुस्सा जल्दी आ जाता है, क्या मुझे जवाब नहीं दिया, ऐसा कैसे, ब्लॉक कर देना, ये कर देना, वो कर देना, और जेलस की फीलिंग, एंगर की फीलिंग, एंग्जाइटी की फीलिंग, ईगो से डील करने लगते हैं, मुझे मुझे कम मत समझो, ये वो, इस तरह की फीलिंग। तो ये कैसा होता है, जब आपके अंदर इस तरह की भावनाएं हैं तो समझिए आपका रूट चक्र इम्बैलेंस है। तो सबसे पहले रूट चक्र से ही स्टार्ट कर लें। डेली लम का जाप 20 मिनट के लिए कर लें। 20 मिनट नहीं है मैम, हमारे पास इतना टाइम होता नहीं है। तो देखिए, अगर आप टाइम ही देख देख के करेंगे तो फिर वो जो 10 मिनट का भी अगर आप करेंगे ना जाप, तो वो भी लगेगा नहीं, उससे भी असर होगा नहीं, है ना। तो इसी तरीके से जब भी आप कंफर्टेबल हों वो टाइम चुन लीजिए। अर्ली मॉर्निंग उठ जाइए। अगर आपको 8 बजे कहीं पहुंचना है तो अर्ली मॉर्निंग उठकर सबसे पहले ब्रश करके या फिर वैसे ही आप अपना पहले जाप कर लें आराम से, और उसके बाद कहेंगे भागने का टाइम होता है, इसके बाद शुरू, इसके बाद मैं कितना ही भाग लूँगा या भाग लूँगी, ठीक है। पहले मुझे अपने लिए शांति से 5 या 10 मिनट तो देने ही देने हैं। देखिए 24 घंटे का टाइम होता है, उसमें हम अपने लिए 5 या 10 मिनट, ज़्यादातर लेडीज़ 5 या 10 मिनट भी अपनी पसंद के काम के लिए या अपनी बॉडी को हील करने के लिए निकाल ही नहीं पाते हैं, इतना भागम भाग होता है। अब मान लीजिए अगर आप हाउस वाइफ हैं तो अगर आप दोपहर का टाइम आपके लिए बचता है, 12 से 3 का टाइम, 12 से 5 का टाइम, है ना, तो ऐसे टाइम में आप अपने लिए ज़रूर कुछ ना कुछ लिखें, कुछ ना कुछ अफर्मेशंस करें, कुछ ना कुछ chakra healing का काम कर लें। वो वाले टाइम में आप अपने आप को बड़ी अच्छी तरीके से हील कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप सीधे बैठें, अपनी स्पाइन को बिल्कुल सीधा रखें और इसके बाद अपनी सांसों पर कंसंट्रेट करें। सांसों पर कंसंट्रेट करना ही मेन चीज़ है, क्योंकि हम सांस ही ढंग से नहीं लेते हैं।
कई लोग बोलते बहुत ज़्यादा हैं तो उसमें भी सांस नहीं ली जाती, बोलते रहेंगे बोलते रहेंगे बोलते रहेंगे, जो दिमाग में वो सब निकाल दिया। कुछ अंदर डालने के लिए भी तो कुछ चाहिए, दिमाग में कुछ कुछ नॉलेज भरनी भी तो है, विजडम से भी तो भरना है, या जो है वो सब निकाल देना है। इसलिए कम से कम बोलें, सांसों पर ध्यान दें, प्राणों का संचार ही सांसों से होता है, तो सांसों पर पूरा ध्यान देना ज़रूरी है। सुखासन या पद्मासन में बैठ जाएँ। पद्मासन में भी नहीं बैठ पाते हैं, बड़ा मुश्किल होता है। सुखासन में भी बहुत लोग नहीं बैठ पाते हैं, तो कई लोग जापानीज़ की तरह या चाइनीज़ की तरह दोनों पैरों के ऊपर बैठते हैं, दोनों पैरों को पीछे मोड़ के उसके ऊपर बैठ जाते हैं, यानी कि एड़ी जो है उनकी हिप्स पर लगती है, तो उनको वैसे कंफर्टेबल लगता है। ऐसे वो कई देर तक भी बैठे रह सकते हैं, तो आप उस पोजीशन में भी बैठ सकते हैं। बट फिजिकली फिट आपको तो रहना ही होगा इस चीज़ के लिए, ताकि आप किसी बैठना तो पड़ेगा ना। और अगर ऐसे भी नहीं बैठ सकते, समटाइम कई बार शरीर काफ़ी स्थूल हो जाता है, तकलीफ़ में होता है, पेन में रहता है, फिजिकल कोई ना कोई परेशानी या डिजीज़ रहती है, तो आप सोफे पर बैठ सकते हैं, अच्छे गद्दीदार सीट पर, पर बहुत ही सॉफ्ट ना हो कि इधर उधर लुढ़कने लगें, सीधा बैठ सकें जिसमें कि ये वाली बात है। या फिर अगर आप बिल्कुल भी, कई बार ये होता है कि हम तो बिल्कुल ही कुछ नहीं कर सकते हैं, हो जाती है ऐसी हालत, समटाइम बेहोशी की हालत होती है, लेकिन आप सोचते हैं आप पाँच दस दिन से बेहोशी हो रहे हैं, ड्रिप पे ड्रिप चढ़ रही है, अब क्या करें, हम तो मिस कर रहे हैं। और कई लोग कहते हैं हमारा इनर वर्क मिस हो रहा है इससे, या घर में कोई बीमार हो जाता है, उनके डॉक्टर के चक्कर लग रहे हैं, तो उनको ले जाने आने में उनका इनर वर्क कहते हैं कि मिस हो रहा है। मैंने कहा ऐसे कैसे हो सकता है, इनर वर्क कोई वर्क नहीं है कि बैठ के करना है, लो जी ये कंप्लीट हो गया आज का। इनर वर्क कोई वर्क नहीं है। बस पहली बात तो इस चीज़, इस इनर वर्क से ना वर्क का नाम ही हटा दीजिए। ये इनर आपकी विजडम है, ये विजडम इनर पावर है आपकी। ये ये वर्क काम करना काम करना उस चक्कर में वो मत कीजिए। आते जाते वक्त क्या भगवान का नाम लेना मनाही है? किसने कहा है कि चलते उठते बैठते वक्त आप भगवान का नाम नहीं ले सकते, कोई मंत्र चैंट नहीं कर सकते, है ना? तो और इनर वर्क हमेशा ग्रेटिट्यूड में नहीं रह सकते। क्या वो जब मेडिटेशन में बैठेंगे तभी ग्रेटिट्यूड आएगा? आ, आगे पीछे या किसी से बात करते हुए, अपने से नीचे या अपने से ऊपर या अपने से छोटे बच्चों से बात करते हुए या पोस्ट में कोई नीचे है उनसे बात करते हुए क्या हम इनर वर्क नहीं कर सकते? कर सकते हैं। बेसिकली इनर वर्क जो है वो एक वर्क नहीं है, इसे वर्क ना समझे, ये आपके अंदर की गंदगी को निकालने का काम है एक तरह से। और इसे कौन निकालेगा? कोई और नहीं। डीएम ट्रिगर करते हैं, वो कहते हैं करो अपने ऊपर काम। ट्रिगर क्यों करते हैं? वो आपको काम करने के लिए बोलते हैं। किसके लिए? अपने ऊपर। अपने ऊपर काम करना क्या? इनर वर्क। इनर वर्क के लिए आपको अलग से बैठने की ज़रूरत नहीं। हाँ, मेडिटेशन के लिए थोड़ी देर तो बैठना पड़ेगा। तो इस तरह से कोई भी बाउंडेशन नहीं है कि आप कोई भी काम करें।
चक्रास को किसी भी तरीके से करें, लेकिन आ, हाँ सही तरीके से करें और सही माइंडसेट के साथ करें। किसी चीज़ काम में, जैसे कहते हैं ना काम्य, काम्य श्राद्ध, यानी कामना के साथ, मुझे ये मिल जाए, मुझे वो मिल जाए, मैं chakra healing कर रही हूँ, मेरा रीयूनियन हो जाए, मेरा डीएम मेरे सामने आके खड़ा हो जाए, I love you बोले, हक करे, किस करे, ये बातों से अगर आप दूर रहेंगे तो आपका इनर वर्क अपने आप से बहुत अच्छा हो जाएगा, आपका रीयूनियन अपने आप में ही हो जाएगा, है ना। आपकी कुंडलिनी अपने आप ही जागृत हो जाएगी। आपकी कुंडलिनी जागृत करने के लिए कुछ तो नेचुरल कैलेमिटीज़ होती हैं, कुछ हमारे साथ कुछ हादसे होते हैं, कुछ हमारे घर में किसी की मृत्यु होना वो भी एक हमारी कुंडलिनी जागरण का कारण बनता है। और सबसे बड़े कारण, अगर आपका सारी लाइफ बड़ी मज़े में हंसते गाते चलती गई है और अचानक से ट्विन फ्लेम आ जाते हैं, तो ट्विन फ्लेम ऐसा ट्रिगर करते हैं कि आपके कुंडलिनी अवेकनिंग होनी शुरू हो जाती है। तो यहीं से आपका डीएनए एक्टिवेशन भी होने लगता है, ठीक है ना। तो ईश्वर आपको एक्सट्रीम डिफिकल्टी में तभी डालता है ताकि कुंडलिनी अवेकन हो सके, यानी कि आप सडन डिसीजन लेने लायक बन जाएं, सडन और क्विक डिसीजन जिसे कहते हैं, ठीक है। तो बनिए अपने, you are the creator of yourself, you are the co creator of yourself. आप डिवाइन के ही समान हैं, समकक्ष हैं, उन्हीं के, उन्हीं के तुल्य हैं। तो डिवाइन जर्नी में आप हैं, डिवाइन फेमिनाइन आप हैं, तो डिवाइन मस्कुलाइन आपको ट्रिगर कर रहे हैं। सब कुछ तो डिवाइन है, डिवाइन पाथ है, डिवाइन जर्नी है। तो डिवाइन पे भरोसा क्यों नहीं? डिवाइन पे भरोसा रखें, chakra healing जैसे करना है उस तरीके से करें, जैसे आपकी बॉडी, आपका टाइम, आपका पद, आपकी एज आपको अलाउ करती है, उस तरीके से धीरे धीरे काम को करते रहें। किसी भी इच्छा के साथ ना करें, क्योंकि मेडिटेशन और हीलिंग और chakra healing ये सारी चीज़ें इच्छाओं के साथ तो नहीं होती हैं। हाँ, अफर्मेशन में तो आप अपनी इच्छा या अपनी विश को ज़रूर लिखते हैं, बाकी सब अच्छा है, करते रहिए ना। All the best, thank you so much.